तो रिसेंटली इस प्राइस के अंदर काफ़ी नए फ़ोन आ रहे हैं भाई, लेकिन तेरह चौदह हज़ार के अंदर दो नए 5G फ़ोन लॉन्च हुए हैं। एक है सैमसंग का F15 5G और एक है मोटो का G34 5G। कौन सा आपको चूज़ करना चाहिए वही जानते हैं बहुत सिंपल तरीके से। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो मेरा नाम है Prabh virk, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। देखो पहले बॉक्स कंटेंट देखोगे तो मोटो वालों ने भी आपको कवर नहीं दिया है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें स्पेशली चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही मिलता है। वहीं पे सैमसंग का बॉक्स देखोगे पतला सा आपको बॉक्स मिलता है और सिर्फ फ़ोन और एक केबल मिलती है और चार्जर ना आपको अलग से खरीदना पड़ता है। अब एक चीज़ अच्छी थी कि अगर आपने फर्स्ट सेल में इसे प्री ऑर्डर कर दिया था तो आपको चार्जर चार सौ रुपये के अंदर ही मिल जाता है, जो तेरह चौदह सौ रुपये का आपको चार्जर मिलता है वैसे तो। हाँ, फर्स्ट सेल में जिसने ले लिया उसके लिए अच्छा है, लेकिन अब लोगे तो आपको अलग से काफ़ी पैसे खर्चने पड़ेंगे। तो बॉक्स कंटेंट के अंदर जरूर मोटो वालों ने अच्छा काम किया है। अब बात करते हैं डिज़ाइन की। देखो और कैमरा मॉडल की बात करें तो पर्सनली मुझे डेफिनेटली सैमसंग का जो कैमरा मॉडल है वो काफ़ी अच्छा लगा, बट उसके अलावा मोटो में सब कुछ अच्छा है। देखो स्पेशली बैक से देखोगे तो उसका टेक्सचर जो है मोटो के अंदर आपको एक लेदर फिनिश मिलती है, वहीं पे सैमसंग के अंदर जो प्लास्टिक फिनिश है वो काफ़ी ज़्यादा फिंगरप्रिंट मैग्नेट भी है, मतलब साफ करना पड़ता है बार बार, तो उतना प्रीमियम फील नहीं होता। मोटो वाला ज़्यादा प्रीमियम फील होता है। इवन मोटो वाला काफ़ी ज़्यादा पतला भी है। ऑलमोस्ट अगर ऊपर नीचे रख के देखोगे तो सैमसंग वाला ऑलमोस्ट आपको टू टाइम्स थिकनेस देगा मोटो के कंपेरिजन में। इवन वेट चेक करते हो सैमसंग वाला दो सौ सत्रह ग्राम तक पहुंच जाता है, वहीं पे मोटो के अंदर देखोगे तो 183 ग्राम का वेट है। तो हाँ, मोटो वाला काफी हल्का, काफी पतला और पीछे से प्रीमियम फील होता है। कैमरा मॉडल जरूर सैमसंग का अच्छा है, बट हाँ ये चीज़ का भी ध्यान रखना है कि इसमें एक हज़ार एम एच बैटरी आपको ज़्यादा मिलती है सैमसंग में, इसकी वजह से ये मोटा और भारी है, बट कंफर्टनेस और प्रीमियमनेस के अंदर मोटो वालों ने अच्छा काम किया। अब बिल्ड के अंदर भी पीछे से देखो प्लास्टिक है, यहाँ पे लेदर फिनिश है, ये ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है, ज़्यादा सॉलिड फील हो रहा है। इवन मोटो के अंदर ना I P fifty four की रेटिंग है, तो नॉर्मल वाटर स्प्लैश से कुछ नहीं होगा। सैमसंग के अंदर ऐसी कोई रेटिंग आपको नहीं मिलती, तो हाँ इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब डिस्प्ले की बात करें तो मोटो के अंदर पंचोल वाली डिस्प्ले मिलती है, सैमसंग के अंदर आपको एक नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है। बेजल्स के अंदर भी देखोगे तो मोटो के अंदर आपको bezels as compare to Samsung आपको कम मिलते हैं, लेकिन इसके अलावा सैमसंग की डिस्प्ले के अंदर आपको क्वालिटी मिलती है। मैं आउटडोर में लेके गया था और फिर उसके बाद ब्राइटनेस चेक की तो सैमसंग की ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा आपको मिलती है। मैंने व्यूइंग एंगल्स चेक किए तो सैमसंग के व्यूइंग एंगल्स भी बहुत ज़्यादा आपको अच्छे मिलते हैं, क्योंकि सैमसंग में आपको एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल रही है, वहीं पे मोटो के अंदर आपको एक H D plus L C D display मिल रही है। तो हाँ डिटेल्स के अंदर, कलर्स के अंदर, ब्लैक्स के अंदर सैमसंग बहुत अच्छा काम कर रहा है। इवन सैमसंग के अंदर सपोर्ट भी अच्छा है, फोर्टीन फोर्टीन पी में आप सैमसंग में वीडियो देख सकते हो, मोटो के अंदर सिर्फ टेन एटी पी का सपोर्ट है। तो हाँ डिटेल्स ऑब्वियसली सैमसंग के अंदर आपको बहुत अच्छी मिल रही है। वैसे हाँ रिफ्रेश रेट के अंदर मोटो के अंदर आपको एक वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, सैमसंग के अंदर आपको एक नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज आप ज़्यादा यूज कर रहे हो तो आपको जरूर फील होगा कि सैमसंग स्लो है, लेकिन अगर आप सिक्सटी हर्ट्ज से इन दोनों फोन पे आओगे आपको दोनों ही स्मूथ फील होंगे। वैसे सैमसंग में एमोलेड है, लेकिन अभी भी इसमें साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर है और दोनों के ही साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जो कि काइंड ऑफ एक जैसा ही काम कर रहा है। बट हाँ डिस्प्ले के अंदर नॉच जरूर आपको मिल रही है सैमसंग में, लेकिन ब्राइटनेस, क्वालिटी और डिटेल्स और कलर्स और ब्लैक्स, इवन इसमें यूट्यूब का जो सपोर्ट है वो भी अच्छा मिलता है। तो हाँ डिस्प्ले के अंदर आपको सैमसंग वाला क्वालिटी ज़्यादा दे रहा है। थोड़ा सा ये जरूर ध्यान रखना कि आपको थोड़ा सा ओल्ड ये फील होने वाला है। उसके अलावा डिस्प्ले क्वालिटी सैमसंग की अच्छी है। अब साउंड क्वालिटी के अंदर हमारे पास क्लियर विनर है। देखो वैसे दोनों के अंदर ही बॉटम में आपको स्पीकर मिलता है, लेकिन मोटो के अंदर ना टॉप पे भी एक स्पीकर है। तो इसका मतलब क्या है, मोटो के अंदर आपको ड्यूल स्पीकर मिलते हैं, सैमसंग के अंदर सिर्फ सिंगल ही स्पीकर है। और इवन डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट अच्छा है, मोटो के अंदर हमेशा ही ये आपको डॉल्बी एटमॉस देता है, वहीं पे सैमसंग के अंदर इसे आप ऑन करना चाहोगे, अगर आप स्पीकर्स पे गाना सुनना चाहते हो तो वो तब काम नहीं करता है। अगर आप ईयरफोन्स कनेक्ट करोगे इसके साथ तब आप डॉल्बी एटमॉस यूज कर सकते हो, यानी सिर्फ डॉल्बी एटमॉस ईयरफोन्स के अंदर काम करता है। इसके अंदर डॉल्बी एटमॉस लगातार काम करता रहता है। तो हाँ, साउंड क्वालिटी के अंदर मोटो वालों ने ज्यादा अच्छा काम किया है। अब सॉफ्टवेयर की बात करें, यहाँ पे दोनों की अच्छी बात है कि दोनों ही लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे चल रहे हैं जो है एंड्रॉइड 14। लेकिन अपडेट सपोर्ट के अंदर सैमसंग वालों ने कमाल कर दिया है। सैमसंग के अंदर आपको चार मेजर अपडेट मिलेंगे और पांच साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे, जो इस प्राइस में कोई ब्रांड नहीं दे रहा है। तो इसकी वजह से यार सैमसंग वाले का सॉफ्टवेयर बहुत आगे निकल जाता है। मोटो के अंदर एज सच कोई प्रॉमिस आपको नहीं मिलता है। वैसे ब्लोटवेयर दोनों में है, सैमसंग में आपको थोड़ा ज़्यादा मिलता है, एड्स वगैरह भी ज़्यादा मिलती है, लेकिन हाँ दोनों में ही आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। वैसे इवन एनिमेशन वगैरह भी जैसे ऐप ओपन करते हो क्लोज करते हो दोनों में ही आपको मिलती है, तो स्मूथ काफी फील हो रहा है। लेकिन अब मोटो के अंदर सॉफ्टवेयर में एक और पंगा है, कॉल रिकॉर्डिंग करते हो ना, वैसे तो ऑप्शन दिया है, लेकिन जब आप कॉल रिकॉर्डिंग करोगे अगले बंदे को पता चल जाता है क्योंकि एक आवाज से निकाल देता है। लेकिन सैमसंग के अंदर आप साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो हाँ, सॉफ्टवेयर के अंदर प्रॉमिस अच्छा आपको मिल रहा है, चार मेजर अपडेट मिल रहे हैं, वो बहुत कमाल की बात है, और साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग भी। तो सॉफ्टवेयर के अंदर सैमसंग वाला एकदम क्लियर विनर है। वैसे हमें भी आप विनर बना सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, इससे वीडियो चल जाएगी। अब देखो परफॉर्मेंस इंपॉर्टेंट है एंड I think आपको पता ही कौन जीतने वाला है। मोटो के अंदर स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर है, सैमसंग के अंदर मीडियाटेक का 6100 प्लस प्रोसेसर है। पहले आप स्कोर्स देख लो, स्कोर्स में एकदम क्लियर है कि भाई मोटो वाला काफी अच्छे स्कोर्स करता है एंड ये पावरफुल है एंड वो दिखता भी है। नॉर्मल टास्क जब हमने किए, सबके सब जितने भी हमने छोटे ऐप्स ओपन करने की कोशिश की, बैकग्राउंड से सब कुछ क्लोज कर दिया एंड सब के सब ही भाई मोटो काफ़ी जल्दी खोल देता है। बहुत बड़े मार्जिन से मोटो वाला बीट करता है सैमसंग को, इवन बड़े गेम्स के अंदर भी। जैसे हमने बीजीएमआई लॉन्च किया, हल्की सी स्पीड इंक्रीज करते हैं एंड यहाँ पे भी सेम रिजल्ट, मोटो वाला इसे आगे निकल जाता है। एक और बड़ा गेम लॉन्च कर देते हैं, सीओडी लॉन्च करते हैं, हल्की सी स्पीड इंक्रीज करते हैं एंड यहाँ पे भी सेम रिजल्ट, मोटो वाला इसे जल्दी लॉन्च कर देता है। तो हाँ, परफॉर्मेंस के अंदर आपको दिखेगा कि भाई मोटो वाला ज़्यादा स्मूथ है, ज़्यादा पावरफुल है। वैसे दो ही दिन हुए सैमसंग को यूज करते हुए, लेकिन कई बार ही अटक जाता है नॉर्मल टास्क के अंदर भी, परफॉर्मेंस बहुत आगे है। इवन ग्राफिक सपोर्ट भी चेक करोगे, सीओडी के अंदर मोटो वाला मैक्स एफपीएस सपोर्ट करता है, सैमसंग के अंदर सिर्फ हाई एफपीएस का सपोर्ट है। तो I think इसका आपको भी आइडिया था, सैमसंग वाले परफॉर्मेंस में इतना अच्छा काम नहीं करते हैं, मोटो वालों ने ये काम तो अच्छा किया है। अब कैमरा इंपॉर्टेंट है, इसकी जान लेते हैं। देखो दोनों ही फिफ्टी एमपी का मेन कैमरा देते हैं, लेकिन यहाँ पे सैमसंग में एक फाइव एमपी का अल्ट्रा वाइड भी है। अब देखो दोनों के मेन कैमरे कंपेयर करोगे फिफ्टी एमपी वाले तो बहुत ज्यादा सिमिलरिटी फील होगी। कलर्स का बड़ा डिफरेंस है, सैमसंग वाला थोड़े से कूल टेम्परेचर पे जाता है और वहीं पे मोटो वाला थोड़े से वार्म टेम्परेचर पे जाता है, येलोइश थोड़े सा रहता है, और इसकी वजह से सैमसंग की कई बार फोटोज किसी किसी को अच्छी लग सकती हैं। बाकी इसके अलावा मेजर आपको कलर्स का डिफरेंस मिल रहा है, जूम करके देखते हो दोनों में आपको डिटेल्स मिलेगी। लेकिन सैमसंग वाला जो स्काई है वो अच्छा कंट्रोल करता है, मोस्टली ये स्काई को ब्लू रखता है जो काफी लोगों को ज्यादा पसंद आती है, और मोटो वाला ये करने में थोड़ा सा फेल हो जाता है, कई बार इसकी थोड़ी सी फोटोज ओवर एक्सपोज भी जाती है। सैमसंग वाला जो है ज्यादातर लाइट कंट्रोल बहुत अच्छा करता है, इवन पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर भी एज डिटेक्शन वगैरह आपको काइंड ऑफ सेम मिलता है, लेकिन हाँ स्काई वगैरह जो है सैमसंग का ज्यादा कंसिस्टेंट रहता है, बट रात के अंदर आपको ज्यादा डिफरेंस फील होगा। सैमसंग की जो फोटोज हैं वो काफी ज्यादा ब्राइट आती हैं, वैसे तो डिटेल्स काइंड ऑफ सेम है, लेकिन कलर्स और जो ब्राइटनेस है वो यार सैमसंग की फोटोज में ज्यादा अच्छी मिल रही है। तो एक चीज जरूर कहूंगा कि बहुत ज्यादा सिमिलर काम कर रहे हैं, कलर्स और लाइट कंट्रोल का ही डिफरेंस है, लेकिन सैमसंग वाला ज्यादा कंसिस्टेंट काम करता है। वैसे वीडियो के अंदर दोनों ही टेन एटी पी थर्टी एफपीएस पे सपोर्ट करते हैं एंड काइंड ऑफ सेम आपको स्टेबलाइजेशन मिलती है। यहाँ पे भी कलर्स और लाइट कंट्रोल के अंदर सैमसंग वाला ज्यादा अच्छा काम कर रहा है।
अब पाँच एमपी का जो अल्ट्रा वाइड है सैमसंग के अंदर, मोटो के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, वो डिसेंट काम करता है। दिन में कलर्स और लाइट कंट्रोल तो अच्छा है, लेकिन जूम करने पे डिटेल्स नहीं है, और रात में ब्राइट तो है लेकिन जूम करने पे बहुत ज़्यादा डिटेल्स कम आ जाती है। बट हाँ, एक चीज़ है कि भाई मोटो के अंदर वो मिलता ही नहीं, तो एक एडवांटेज एक और मिल गया सैमसंग के अंदर। अब सामने सेल्फी के अंदर मोटो के अंदर सिक्सटीन एमपी का सेल्फी कैमरा है और सैमसंग के अंदर आपको थर्टीन एमपी का सेल्फी कैमरा मिलता है। देखो जूम करके देखते हो दोनों में ही डिटेल्स कम आ रही है, जो मुझे काफी सरप्राइज लगा। लेकिन यहाँ पे भी कलर्स और जो स्काई को ब्लू रखना वो सैमसंग यहाँ पे भी करता है। जैसे थोड़ा सा एग्जांपल आपको वीडियो से देना चाहूंगा, दोनों में video ten eighty पे थर्टी एफ पी एस पे बनती है, लेकिन स्काई देखना मोटो के अंदर वो व्हाइट रहता है और सैमसंग के अंदर इवन वीडियो के अंदर भी वो हल्का सा ब्लूइश मिलता है। बट एक चीज इस फुटेज में आपने ध्यान दिया, मोटो की जो फुटेज है वो स्टेबल बन रही है, बट कलर्स और लाइट कंट्रोल यहाँ पे भी सैमसंग का अच्छा है। अब इवन लो लाइट के अंदर देखो दिन में डिटेल्स नहीं आ रही है, तो देखो लो लाइट के अंदर डिटेल्स और ज्यादा कम हो जाती है। बट जितनी फोटोज मैं आपको दिखा रहा हूँ सब में आपको फील होगा कि सैमसंग की जो इमेजेस है वो काफी ब्राइट है। इसके अलावा बहुत ज्यादा सिमिलर काम कर रहे हैं, लेकिन सैमसंग की इमेजेस ज्यादा ब्राइट मिलती है। वैसे मैंने पोर्ट्रेट शॉट का नहीं बताया, पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर भी सैमसंग का जो एज डिटेक्शन है और कलर्स लाइट कंट्रोल जो है वो भी आपको अच्छे मिलते हैं। तो हाँ, मेजरली बहुत ज्यादा सिमिलर काम कर रहे हैं, लेकिन सैमसंग वाला ज्यादा कंसिस्टेंट काम कर रहे हैं। लाइट कंट्रोल और जो कलर्स का काम है वो सैमसंग वालों ने अच्छा किया है। सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी है, आप खुद जाके भी चेक कर सकते हो कि मैं सच बता रहा हूँ, आपको कौन सा पसंद आता है वहां पे भी आप चेक कर सकते हो। अब नेटवर्क के अंदर देखो दोनों ने अच्छा काम किया, काफी कंसिस्टेंट काम कर रहा है। इवन दोनों के अंदर दो माइक दिए गए एंड कॉल क्वालिटी भी मस्त है। वैसे सिम स्लॉट भी ऐसा ही है, दोनों में आप या तो दो सिम लगा सकते हो या एक सिम और एक एसडी कार्ड। तो नेटवर्क और कॉल परफॉर्मेंस जो है वो काइंड ऑफ आपको सेम मिलती है, लेकिन बैटरी के अंदर मोटा और भारी होने का रीजन है सैमसंग वाला छह हज़ार एम एच की बैटरी लेके आता है और वहीं पे मोटो के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। तो ऑब्वियसली मोटे और भारी होने का फायदा यहाँ पे मिल जाता है कि बैटरी के अंदर सैमसंग वाला आगे निकल जाता है। अब आखिरी में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो चुकी होगी, कभी ये आगे निकल रहा है कभी ये आगे निकल रहा है, कौन सा आपको चूज करना चाहिए। दोनों के मैंने पॉजिटिव साइड पर साइड लिख दिया है। देखो मेजर आपको जो डिफरेंस फील होगा अगर आप मोटो चूज करते हो, यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस काफी बेहतर मिल जाएगी सैमसंग के कंपैरिजन में, और इसके स्पीकर जो है वो ज़्यादा अच्छे आपको मिल जाएंगे सैमसंग के कंपैरिजन में। बट ऑब्वियसली सैमसंग बहुत सारी चीज़ें लेके आता है भाई। देखो यहाँ पे कैमरा आपको ज़्यादा कंसिस्टेंट काम कर रहा है, काफी सिमिलर है लेकिन ज़्यादा कंसिस्टेंट और ज़्यादा बेटर काम कर रहा है। सॉफ्टवेयर के अंदर जो मेजर अपडेट का प्रॉमिस कर दिया वो बहुत कमाल का कर दिया। इसकी बैटरी अच्छी है और डिस्प्ले के अंदर यस आउटडेटेड डिस्प्ले फील हो रही है मोटो के कंपैरिजन में, लेकिन इसकी क्वालिटी, डिटेल्स और ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो ये चार चीज़ें हैं जो बेहतर मिलेंगी अगर आप मोटो नहीं लेते सैमसंग लेते हो। देखो हाँ, अगर मैं बोलूंगा कि दोनों ही कंप्लीट फोन नहीं है, आपको अपने हिसाब से चूज करना पड़ेगा कि भाई मेरे लिए ये पॉजिटिव ज़्यादा मायने रखते हैं, मेरे लिए ये फोन बेहतर बनेगा। क्योंकि ये देखो प्राइस ये ऐसा ही है, यहाँ पे कंप्लीट फोन आपको नहीं मिलेंगे, थोड़े बहुत नेगेटिव के साथ ही आपको फोन चूज करना पड़ेगा। अब आपके ऊपर है, जिसका पॉजिटिव आपको ज़्यादा अच्छा लगता है वो फोन आपके लिए बना है। मैंने पूरा ट्राई किया कि आप आसानी से डिसीजन ले सको। अगर फिर भी कोई सवाल रह गया तो भाई कमेंट सेक्शन में पूछना। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करना। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों यारों के साथ। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.